Hi everyone, welcome to my Excel, मैं हूँ कमलेस, आज के इस इडियो में बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी डेटा को split कर सकते हैं जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक डेटाशीट बनाया हुआ है, जिसके थुरू में आपको समझाऊंगा कि कैसे आप किसी भी डेटा को split कर सकते हैं और उसका यूज आप किस तरह से कर सकते हैं, तो उसके लिए चलिए देखते हैं कैसे हम किसी भी डेटा को split कर सकते हैं तो उसके लिए जैसे, सबस्च करो, मुझे ये डेटा split कर रहा है, ठीक है? तो उसके लिए मैंने इस सारा डेटा यहाँ पर select किया ठीक है select करने के बाद select करने के बाद आपको view वाले option में आना है view वाले option में आके आपको यहाँ पर click करना है देखे जैसे ही मैंने यह डेटा यहाँ पर split किया है तो इसका देखें किया आपको इसमें different नजर आया देखें अब जैसे मैंने split किया तो यहां पर एक line add हो गई है अब देखें जैसे मैं यहां पर उपर click करूँगा तो data जैसे से उपर बढ़ता जाएगा वहांसे यह चीज आपको यह देखें उपर यह देखें मैंने उपर click किया तो यह जी data है इसी के अंदर से यह अंदर को होते हुए जा रहा है जहां जहां मेरा cursor है वो देख रहूंगे आप यहां पर सेम चीज आपको यहां पर दिख रही है अब देखें इसमें किया है कि एक ही data के दो पार्ट यहां पर divide हो गए है ठीक है अब इसको आप उपर करें तो अगर मैं यह देखिए इसमें एक क्यामने save जो आपको data है वो ही एक है एक तरह से करते हैं कि same sheet के अंदर दो जगह आपको यहां पर reflect हो रहा है जैसे आप इस वाले time में आया है तो मैं इसको यहां से up and down करके इसको data को यहां से दे सकता हूँ और एक यह है जो current में मेरे पास है इसको मैं ऐसे यहां पर देख सकता हूँ तो है ना एक अच्छा split का बहुत ही अच्छा option होता है इसको आप अपने तरह के से use excel में कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि पूरे window ने जानी आ रहे तो आप इतना इसको इस तरह से उपन नीचे अपनी कर्मेंड के साब से इसको यूज कर सकते हैं अब आप चाहते हैं कि अगर आपको रिमूब करना है तो आपको यहाँ पर आके द्वाराज में क्लिक कर देना है तो यह data आपका रिमूब हो गया तो जितना भी आपको data समस्कुरों मुझे अगर इतना ही data split करना है तो मैं simple से यहाँ पर split करूँगा तो अभी आप देखिए जितना मैंने data select किया है वही same यहाँ पर आएगा यह देखिए आप ठीक है तो यह इस तरह से आप इसको use कर सकते हैं इसको आप यहाँ पर अगर आपको चाहते है कि इसका use नहीं करना है तो इसको आप अनाइट कर देंगे ठीक है अगर हम इसको select करते हैं split किया मैंने देखते हैं कि क्या हुआ इस से यह देखिए अब इसमें एक चीज़ आपने note की मैंने जो self select किया यह उसी पर ही इसका यहाँ पर data show हो रहा है इसको आप दुबारा click करेंगे तो यह यहाँ पर split हट जाएगा तो उम्मीद आपको यह इस preview बनाएगा वीडियो पसंद आएगा अगर वीडियो अच्छा लागा तो प्लीज को like करें शेयर करें तो आज के लिए बज़ित नहीं है बाई बाई अ कि